नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। हम एक अच्छी पत्रकारिता को आप लोगों के सामने रखना चाहते हैं। पिछले 26 सालों से पत्रकारिता में इसी तरीके से सक्रिय हैं और बड़े-बड़ी खबरें की हैं, लेकिन हमेशा ये ध्यान रखा है कि खबरों को, वो खबरें जो आपके पास नहीं आ पाती हैं, जिन्हें दबा दिया जाता है, जो सचमुच खबर होती है, जिनको बहुत से राजनीतिक पार्टियाँ या बहुत सारे ऐसे लोग जो खबरों से डरते हैं, उनको छिपा लेते हैं। इसमें हम पिछले 26 साल से प्रयासरत हैं और लगातार आप लोगों को ये खबरें देते हैं। काफ़ी कई बड़े मीडिया संस्थानों में काम करने के बाद अब ये प्लेटफॉर्म भी हम आपके लिए इसलिए लाए कि आपसे कोई खबर बच ना पाए। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारी इसकी मेंबरशिप भी ले सकते हैं। और अगर आप हमारी आर्थिक मदद करना चाहते हैं, आपको लगे कि हम आप तक बहुत अच्छी खबरें पहुंचाते हैं, तो आप सुपर थैंक्स का बटन दबाकर हमें आर्थिक रूप से भी मजबूत कर सकते हैं। हम आज एक बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और इसके लिए हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। आपका शुक्रिया। अब हम आते हैं खबर पर। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, जो करीब एक साल से भी अधिक समय से तिहाड़ जेल के अंदर बंद हैं, शराब घोटाले के से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उनकी बहुत भूमिका थी, बहुत बड़ी भूमिका थी और संजय सिंह, अरविंद केजरीवाल समेत कई लोगों के वो संपर्क में थे। इसके अलावा साउथ की जो लॉबी थी, जो बहुत सारे गवाह सरकारी गवाह बन गए, उनसे भी उनका संपर्क था। बहुत गंभीर चार्जेस हैं मनीष सिसोदिया के ऊपर। एक समय पे मनीष सिसोदिया जब उप मुख्यमंत्री बने थे तो बड़ी अकड़ में रहा करते थे। उनकी अकड़ ऐसी थी कि उन्होंने राजनीति में आते ही बहुत सारी चीजों को इस तरीके से तहस नहस किया, बस पूछिए मत। और अप, अपने आप को सर्टिफिकेट देने का मामला ऐसा था कि वो मनीष चाचा लगाने लगे थे, चाचा नेहरू की जगह अपने नाम के साथ मनीष चाचा कहलवाते थे। लेकिन वही मनीष सिसोदिया बहुत बड़े करप्शन में फंस गए और करप्शन में फंसने के बाद पिछले एक साल से, करीब एक साल से अब वो तिहाड़ जेल के अंदर बंद है। जगह जगह जमानत याचिकाएँ लगाई, जगह जगह उन्होंने कहा, लेकिन उनके खिलाफ ईडी के पास बहुत पुख्ता सबूत थे डिजिटली और मैनुअली, इसलिए वो बाहर नहीं निकल पाए। बार बार हर जगह उनकी जमानत याचिका रेड कैंसिल हुई। अब हार कर मनीष सिसोदिया ने पिछले दिनों एक याचिका दाखिल की थी कि वो एक तो बीमारी का बहाना बनाते हैं ये सारे आम आदमी पार्टी के जितने चोर पकड़े गए हैं, जो तिहाड़ जेल के अंदर हैं, ये सब यही बहाने लगाते, यही पैतरे अपनाते। एक सत्येंद्र जैन नाम के जो चोर हैं वो भी अंतरिम जमानत लेकर घूम रहे हैं स्वास्थ्य की बात कहकर। अब मनीष सिसोदिया ने भी वही रुख पकड़ा और अपनी बीमार, अपनी पत्नी की बीमारी का बहाना बना बनाकर बना बनाकर वो बार बार जमानत मांग मांग रहे थे, लेकिन कोर्ट ने उनको बाहर नहीं आने दिया क्योंकि उनके ऊपर बहुत गंभीर चार्जेस थे। और कोर्ट ने यह भी कहा अपने फैसले में कि वो बहुत प्रभावी आदमी है, इसलिए गवाहों को, सबूतों को वो प्रभावित कर सकते हैं, इसलिए उनका कोर्ट जेल से बाहर आना ठीक नहीं है। खैर, ये तो था ये। अभी पिछले दिनों उन्होंने एक नया पैतरा फेंका था कोर्ट के पास कि उन्हें, उन्होंने ये मांग की थी कोर्ट से कि उन्हें उनकी बीमार पत्नी से मिलने के लिए सप्ताह में दो बार कस्टडी पैरोल दे दी जाए। कस्टडी पैरोल समझिए, यानी कि तिहाड़ जेल से वो आएँगे, जैसे एक बार आ चुके हैं, तिहाड़ जेल से उन्हें कस्टडी में लाया जाएगा, पुलिस लेके आएगी, गारद उनके साथ चलेगी और उनको जो है सप्ताह में दो बार वो अपनी पत्नी के साथ बात कर सकेंगे, पत्नी से मिल सकेंगे। और उन्होंने इसके एवज में जो बहाना बनाया वो बहाना ये था कि मेरी बीमार पत्नी से मुझे मिलने। खैर, हमें लग रहा था कि इन्होंने जो दो दिन का मांगा है, हम अपने पिछले वीडियो में आपको बता चुके थे कि दो दिन का जो मांगा है, हो सकता है कि इन्हें एक दिन का ये मिल जाए। ये पहले से इनकी पैतरेबाजी थी मनीष सिसोदिया की। तो दिल्ली शराब घोटाले मामले में लंबे समय से जेल में बंद पूर्व मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया अब तक जमानत नहीं मिल पाई है। हालाँकि कोर्ट की ओर से उन्हें जमानत तो नहीं, लेकिन अब उन्हें एक दिन का कस्टडी पैरोल जरूर दे दिया गया है। यानी कि अब मनीष सिसोदिया, राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को कस्टडी पैरोल में सप्ताह में एक बार अपनी पत्नी से मिलने की इजाजत दी थी। कोर्ट ने कहा कि मनीष सिसोदिया को यह सुविधा अगले आदेश तक जारी रहेगी। यानी कि अब उनको उनको बाकायदा टाइम दिया गया कि आप 10 बजे, सुबह 10 बजे से और 5 बजे तक आप अपनी पत्नी के साथ रह सकते हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं, लेकिन सप्ताह में सिर्फ एक बार, मांगे तो दो बार, लेकिन एक बार की इजाजत कोर्ट ने दे दी है। ये मानवीय आधार है, ये लोकतंत्र है, लोकतंत्र की मर्यादाओं को कई तरीके से रखा जाता है और खास तौर पे कोर्ट के अंदर इन चीजों का बड़ा विशेष ख्याल रखा जाता है, क्योंकि मनीष सिसोदिया करीब एक साल से तिहाड़ जेल के अंदर बंद है। तो कोर्ट ने आज उन्हें एक सप्ताह में एक दिन अपनी बीमार पत्नी से मिलने की इजाजत दी है और उनके ऊपर यह कंडीशनल भी है, किसी से बात नहीं कर सकते, फोन का इस्तेमाल नहीं कर सकते और डॉक्टरों से भी वो बात कर पाएँगे जो उनकी पत्नी के जो इलाज में लगे हैं। कोर्ट में दी गई अपनी अर्जी में मनीष सिसोदिया ने अपनी पत्नी से दो बार मिलने की इजाजत मांगी थी सप्ताह में। हालाँकि कोर्ट ने अगले आदेश तक उन्हें एक हफ्ते में सिर्फ एक ही बार मिलने की इजाजत दी है। कोर्ट ने कहा कि यह व्यवस्था कोर्ट के अगले आदेश तक जारी रहेगी। कोर्ट ने मनीष सिसोदिया की नियमित जमानत पर 12 फरवरी दोपहर 2 बजे।
की अगली सुनवाई तय की है। 12 फरवरी को अगली सुनवाई होगी दो बजे। सुप्रीम कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस जो आश्वासन दिया गया है वह दिल्ली शराब नीति अनियमितता मामले में मनीष सिसोदिया की जो याचिका है, जमानत याचिका, उसे खारिज करने के शीर्ष अदालत के फैसले पर जो चुनौती देने वाली याचिका थी उसे भी सुप्रीम कोर्ट में सूचीबद्ध कर लिया है। और सिसोदिया की ओर से पेश वकील एम ए ए एम सिंघवी ने कहा कि दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री एक साल से अधिक समय से जेल के अंदर बंद हैं और उनको जमानत नहीं मिल पा रही है। इस पर सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने सूचीबद्ध उसको लिस्टेड कर लिया है। बीते साल 13 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में जमानत देने से मनीष सिसोदिया को इनकार कर दिया था। शीर्ष अदालत के आदेश के खिलाफ मनीष सिसोदिया की समीक्षा याचिका को खारिज कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। इससे पहले 30 अक्टूबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया की याचिका खारिज कर दी थी। यानी कि सिसोदिया की याचिका खारिज होने के बाद उन्हें हर जगह से जब निराशा मिल रही थी, वो बार-बार फड़फड़ा रहे थे कि किसी तरीके से तिहाड़ जेल से बाहर आ जाए, तो मनीष सिसोदिया ने अब एक नया पैंतरा चला था और वो पैंतरा ये था कि उन्हें सप्ताह में दो बार कस्टडी पैरोल पर, कुछ नहीं तो जनाब यही कर दीजिए कि कस्टडी पैरोल पे अपनी बीमार पत्नी से मिल लिया जाए। लेकिन कोर्ट ने उनकी इस याचिका को ये कहते हुए एक दिन का कस्टडी पैरोल दे दिया कि एक दिन का बहुत है, सप्ताह में एक बार आप कस्टडी पैरोल पर अपनी बीमार पत्नी से मुलाकात कर सकते हैं, मिल सकते हैं। यहाँ वो उनके डॉक्टर से भी बात कर पाएंगे। बड़ी बात है, मनीष सिसोदिया अब हर सप्ताह में एक बार अपनी पत्नी से, बीमार पत्नी से जरूर मिल पाएंगे। ये उनके लिए कोर्ट से करीब एक साल बाद एक बड़ी राहत की खबर आई। बहुत बड़ी बात है। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।